हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। Partnership वाला जो वीडियो मैं बना रही हूँ और Partnership के कुछ सेक्शंस मैंने डाले हैं, तो उस सेक्शंस में आपने देखा होगा कि हम Partnership के Dissolution के बारे में पढ़ाई कर रहे हैं कि Partnership यानी भागीदारी का जो विघटन है वो किन-किन दशाओं में और किन-किन परिस्थितियों में होता है। तो उसमें हमें सेक्शन 39 से लेके 44 तक के सेक्शन को देखना है। इसके पहले मैंने 42 तक बता दिया है, जिसमें, अ, इसके पहले वाली वीडियो में आप जाके देख लीजिएगा प्लेलिस्ट पे। आज हम देखने वाले हैं कि Partnership का जो Dissolution है यानी भागीदारी का जो विघटन है उसका एक और तरीका है, ये कि इच्छाधीन भागीदारी का सूचना द्वारा विघटन। अब आपको ये पता होना चाहिए कि इच्छाधीन भागीदारी यानी Partnership At Wil क्या होती है और वो कौन से सेक्शन में डिस्कस यानी डिफाइन की गई। तो पहले हम वो सेक्शन देख लेते हैं। तो Partnership At Wil यानी कि इच्छाधीन भागीदारी वो इसी अधिनियम यानी भारतीय भागीदारी अधिनियम 1932 की धारा 7 में परिभाषित की गई है। वो क्या होती है पहले ये देखिए। जहाँ के भागीदारों के बीच की संविदा, तो जब भी हम भागीदारी पैदा करते हैं, शुरू करते हैं तो संविदा होती है, तो उनकी भागीदारी के अस्तित्व के लिए या भागीदारी के पर्यवसान यानी Dissolution के लिए कोई भी उपबंध जब नहीं किया जाता है तो वहाँ भागीदारी इच्छाधीन होती है। यानी जब फर्म क्रिएट की जाती है तो पार्टनर्स जब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं उसके लिए, तो कॉन्ट्रैक्ट में उन लोगों ने अपने, अ, जो फर्म का Dissolution का पीरियड है, यानी वो कब अपनी Partnership को, अ, तोड़ेंगे, ख़त्म करेंगे, कब डिटर्मिनेशन के लिए कोई पीरियड उन्हें, उन्होंने डिसाइड अगर नहीं कर रखा हो और इस बात पर छोड़ दिया हो कि वो लोग अपने अनुसार ये तय करेंगे कि उन्हें, अ, कब Partnership को तोड़ना है, कब अपनी फर्म को ख़त्म करना है, समाप्त करना है, कब अपनी भागीदारी को विखंडित कर देना है, तो ये उनकी इच्छा पर जब निर्भर करेगी तो इस तरह की भागीदारी कहलाएगी इच्छाधीन भागीदारी, जहां कॉन्ट्रैक्ट में पहले से मेंशन नहीं होती है, अ, डिटर्मिनेशन का पीरियड, यानी कब तक उनकी भागीदारी चलेगी इसकी कोई समय सीमा जब निर्धारित नहीं होती है, तो ये होती है इच्छाधीन भागीदारी। तो जब आपको Partnership At Wil के बारे में पता होगा तो ही आपको ये सेक्शन समझ में आएगा। तो उम्मीद करती हूँ कि अभी तक तो आ गया होगा। तो अब ये सेक्शन हम देख लेते हैं कि इच्छाधीन भागीदारी जब होती है उसको जब हम ख़त्म करना चाहते हैं तो हम सिर्फ सूचना से ही उसका विघटन कर सकते हैं। तो अभी हमने थोड़ी देर पहले ही पढ़ा, कुछ सेकंड पहले, कि भागीदारी में जब ये बात निर्धारित ना हो कि फर्म कब तक रहेगी तो फिर इच्छा पर ही निर्भर करता है कि वो कब उसे ख़त्म करना चाहते हैं। तो इस सेक्शन का जो सब सेक्शन 1 है वो बोल रहा है कि जहाँ की भागीदारी इच्छाधीन है वहाँ किसी भी पक्षकार द्वारा फर्म का विघटन अन्य सभी पक्षकारों को फर्म के विघटन करने के अपने आशय की लिखित सूचना दिए जाने द्वारा किया जा सकेगा।
अगर कोई पार्टनर चाहता है या कुछ पार्टनर चाहते हैं कि अब हमें फर्म को डिसॉल्व कर देना चाहिए तो वो बाकी पार्टनर्स को रिटर्न में इन्फॉर्म कर देंगे कि उनका आशा क्या है, वो अब क्या चाहते हैं। इतनी सी बात है। दूसरा सबसेक्शन कहता है कि फर्म उस तारीख से जो सूचना में विघटन की तारीख दी हुई है कि अगर वो इन्फॉर्म कर रहे हैं, उसमें डेट दे दी गई है कि हम इस तारीख से अपनी फर्म जो है डिसॉल्व करना चाहते हैं, भागीदारी ख़त्म करना चाहते हैं तो उस तारीख को तो होगी ही। लेकिन अगर उन्होंने जो इन्फॉर्मेशन दी है, उसमें सिर्फ यही बताया है कि हम अब भागीदारी नहीं रखना चाहते, लेकिन उसमें कोई डेट अगर नहीं दी गई है। अब यहाँ पे कह रहा है कि यदि कोई तारीख नहीं दी गई है तो उस तारीख से जिसको सूचना संसूचित की गई है विघटित हो जाएगी। तो जिस दिन इन्फॉर्मेशन गई है, इन्फॉर्मेशन देने वाले दिन उन लोगों को जब इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी या यहाँ से गई होगी, एक्चुअली सेम डे ही मिल गई होगी, या जब भी वो इन्फॉर्मेशन मिली होगी, संसूचित की गई होगी, तो जिस दिन वो इन्फॉर्मेशन यहाँ से गई होगी या उनको मिल गई होगी, उसी दिन से जो है फर्म डिसॉल्व मानी जाएगी। तो ध्यान रखिएगा कि अगर तारीख पहले से डिसाइड नहीं है तो उस तारीख को जिसको सूचना संसूचित की गई है, यानी जिस डेट को इन्फॉर्मेशन गई है, बस उसी दिन से आपकी पार्टनरशिप डिसॉल्व मानी जाएगी। तो ये उस केस में होगा जहाँ पे Partnership At Wil होगी, यानी उनकी इच्छा पर भागीदारी निर्भर करेगी। इस सेक्शन में इतनी ही बात है और आपको पढ़ना भी इतना ही है। वीडियो को दो तीन बार सुन लीजिएगा, बेयर एक्ट को दो तीन बार देख लीजिएगा, आपको समझ में हो जाएगा। अब उम्मीद करते हैं कि आज का वीडियो आपको पसंद आया है। आया है तो लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड्स में शेयर करिएगा, सब्सक्राइबर बनना चाहते हैं तो ट्राई करके देखिए और मन लगा के पढ़ाई करिए, खुद भी खुश रहिए, दूसरों को भी रहने दीजिए। अभी पढ़ते रहिए। Good night and sweet dreams.